सबसे पहले गुरु तत्व था, गुणातीत पराशक्ति और परमात्मा, जो निष्क्रिय निर्गुण निरंजन निर्लिप्त निराकार निरालंब है, और जो माया महामाया है, जोग माया है, परामाया है, नित्य माया है, नित्य शक्ति है, वो सत सत्ता परमात्मा और उसका उनका अखंड प्रकृति। फिर माया प्रकृति का तैयारी, सत्परज साम्यावस्थानी प्रकृति, चर जगत अचर जगत। अचर जगत में जल, हवा, पृथ्वी, जल, हवा, अग्नि, पृथ्वी और आकाश, ये पंचभूत। इनमें आकाश स्थिर है, पृथ्वी स्थिर है, अग्नि, जल, हवा ये चलने वाले हैं। जल निम्नगामी है, हवा सर्वव्यापी है और अग्नि रूपमय है और अंत में अरूप है। ये जल, हवा, अग्नि में अग्नि तत्व आत्मबीज है और ये ईश्वर का तेज का अंतराल से काल निकला और काल का शरीर से आत्मा आया। आत्मा आत्मा प्रकृति में मिलकर जीवात्मा होते हैं, बद्ध विषय मुमुक्षु और मुक्तात्मा, कारणात्मा, ज्ञानात्मा, ध्यानात्मा, चेतनात्मा। आत्मा का हर कोई प्रकार रूप रंग दिया जाता है। तो गुरु तत्व से ब्रह्म निकला। ब्रह्म का आत्मा का मूल तत्व अ है और परमात्मा का मूल तत्व है अक्षराणाम अकारोस्मि। जो क्षरित होकर नहीं आती उनमें मैं आ हूँ, आ वह सृष्टि बीज है, अनंत बीज, अनंत अलेख, अच्युत, अशेष, असीम, अप्रमेय, अप्रकाश, असीम, अनंत, अनादि, ये सब है। और ये परमात्मा सप्तावरण का शरीर, सप्तस्वर और सातों ही रंग, अग्नि का सात जीवा, सात समुंदर, सप्तलोक ऊपर, सप्तलोक नीचे, भूवः स्व स्वजन मोहलोक तप सत्य ब्रह्म और अतल वितल सुतल तलातल पाताल तल पाताल रसातल, ये सात सात। तब ऊपर का सात द्वार भी है, आँख दो, नाक दो, कान दो, एक मुख। तब ये जो अक्षर अक्षर से अक्षर ब्रह्म का तत्व बहुत गहराई है। लौकिका वैदिका सब सर्वा शब्दा नित्य, अक्षर से शब्द सृष्टि होता है और ब्रह्म का यही प्रतीक है, वह ज्योति रूप है, शब्द रूप है, अक्षर रूप है और मूर्ति का स्वरूप है। वेद भी मूर्ति को खंडन नहीं करती, वेद कहते अंगुष्ठ मात्र रवितुल्य रूपम, सूर्य का समान और अंगुष्ठि परिमित। तो जब अंगुष्ठि परिमित है और सूर्य का समान है ब्रह्म, और शरीर में जो जीवात्मा है, जीवात्मा जो है केशाग्र सप्तभाग सहस्रभागस्य एकस्य शतधा कृतः। केशाग्र एक सौ भाग से हजार भाग से एक भाग को फिर सौ भाग करना, इतना सूक्ष्म एषोणुरात्मा। तब ये अक्षर के बारे में हमको फिर जानना चाहिए क्या इसका सब अर्थ गहराई है, और गहराई अर्थ को समझने के लिए गहराई दिमाग भी चाहिए, गहराई सोच भी चाहिए।
और वेद का मूल तो ओंकार है। ब्रह्मा, विष्णु और महेश। महेश कहते हैं, मैं ओंकार हूँ। ओंकार बिंदु संयुक्तम। ओंकार का बिंदु से भगवान शंकर युक्त है। बिंदु से, बिंदु ब्रह्म है, भगवान शंकर ब्रह्म संयुक्त है, परम ज्ञानी है। नित्यम ध्यायन्ति जोगिनः। जोगियों उनको ध्यान करते इसीलिए वो जोग, जोगेश्वर है, जोगेश्वर। जोग का ईश्वर है। जब भी महामुनि कपिल पतंजल ने जोग दर्शन निकाला, ये जोग का आचार्य शंकर है। और जोगी नाम ईश्वर, जोग का ईश्वर शंकर है और हर जोगियों का ईश्वर भगवान कृष्ण है। इसीलिए उनको जोगेश्वर कहा जाता है। कृष्ण भगवान कहीं पद्मासन नहीं किया, आसन प्राणायाम नियम ध्यान धारणा उनको कुछ नहीं लगते। कृष्ण को पाने के लिए ये सबका आवश्यक है। जो छठे दर्शन है, ये छह प्रकार विकार को नष्ट करते हैं। काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, माश्चर्य, ये सबको नष्ट करते हैं और परमात्मा का को प्राप्ति करवाते हैं। दर्शन। उपनिषद उपनिषद जो है, ये परमात्मा का पास बैठाते हैं। जीवात्मा क्या है, संसार क्या है, कैसे चलना, कैसे रहना, क्या करना, क्या नहीं करना, ये सब निर्देश देता है उपनिषद। और दर्शन में जो सूत्र है, ये सूत्र ब्रह्म के बारे, जीवात्मा के बारे, पदार्थ के बारे, ज्ञान के बारे बताते हैं। वेद में जो सूत्र है, मंत्र है, ये तो पहले लिखा ही नहीं था ना। भगवान सामवेद का गायन किया कोई मनमंत्र में, बामन बामनावतार में, ऋषियों वेद का मंत्र जाप करते। त्रेता युग में यज्ञ का प्रारंभ हुआ, मंत्र में हवन भी करते। गीता भी तो कहता है ना, यज्ञ दान तप क्रिया, ये छोड़ना नहीं है। यज्ञ करो, दान करो, तप करो और क्रिया करो। तब वेद तीन प्रकार बताता है। अ उ म, आकार है ब्रह्मवाचिक, ब्रह्मबीज, इनके बारे में ऋग्वेद में है।
यजुर्वेद उकार है, उत्थान, उत्सर्ग, उच्छप, ये सब विकास डेवलप के लिए कर्म योग है ये। और सामवेद, अथर्ववेद, ये विज्ञान और ज्ञान, तंत्र, मंत्र, जंत्र, इसका प्रयोग ये अथर्ववेद में है। सामवेद भगवान के लिए सेपरेट है, भगवान का गुणगान करने के लिए। वाम दिवगान, महावाम दिवगान, इनमें ओम नहीं लगता सामवेद में। ओम लगता है ओंकार प्रौढ़ मूलम क्रमपद सहितम। ऋगजजु साम ऋगजजु अथर्व छंद गधानम। सामवेद नहीं है इनमें। ऋगजजु अथर्व छंद दधानम। साम पुष्पम, साम फूल है। और भगवान का गुणगान करने से भगवान आ जाते हैं। राधे राधे बोलो, रटिया चलो बोलो, चले आएँगे बिहारी। प्रभु आ जाते हैं। सामवेद गायन कला है। इनमें वैदिक अधिकार नहीं है। सामवेद प्रभु का गुण गाओ। वेद में निर्देश है, मरता मरता नामो मनामहे, चारुदेवस्य मनामहे, शृण्वन्तु देव अमृतस्य पुत्रा, और जस्य नाम महत जस, ये कोई प्रकार है निर्देश। तो ये सब निर्देश को लेकर हमको वेद का गान भी अभ्यास करना। अब आइए, अकार उकार मकार सृष्टि स्थिति प्रलय बीज में हमको ढूंढना है परमात्मा को। कर्म को जान पहचानना, ज्ञान को ज्ञान में जानना, समझना और सही कर्म करके इस पर समर्पित होकर प्रभु को प्राप्ति होना। सारे गामा पाधानी ये जो अक्षर है सरगम का, सरगम का जो अक्षर है ये सातों जंतु का स्वर है। साढ़े ऋषभ, गांधार, मध्यम, पंचम, धैवत और निषाद। इनमें जो सा है, सा भी है और आ भी है, ये मिलकर मूल स्वर है सा। सा का मतलब है आत्मा, परमात्मा, और आ है माया। ये मिलकर सा होता है। जग में दो तत्व है, गुरु तत्व जो प्रकृति और पुरुष, प्रकृति गुण वाली और पुरुष रूप वाला।
एको बहुनाम च विदधाति कामान। तब फालतुआ କଥା କେତେ ଶୁଣମା ତୁମର। तब ये जो सा है, इसका आ शब्द निकालते गुण का आधार और संगीत कला में सारे गामा पापा पापा मामा मामा धापा धापा निशा निशा सानी सानी रेगा रेगा मामा पापा ये नहीं है। इसका तो मूल उच्चारण है, पहले ही हरि है। नारायण नमस्कृत्य सर्वकर्माणि कारित। हरि ही ओम, हरि ही ओम। ह है ब्रह्म तत्व, र है आत्मा तत्व, ई है माया तत्व। हरि ही, फिर अंत में फिर ह, वही आद्य चांते च मध्य च सर्वत्र है। और इस तत्व से हंस साधन भी होता है जीवात्मा का, इसका साधन करते हैं लोग। अब आइए, कोई भी अपनों कला से भगवान का गुण गाने वाले, संगीत ब्रह्म विद्या है, संगीत शुद्ध ब्रह्म विद्या है। और ये अनाहत से नाद निकलता है इसका। हरि गुरु हे आ आ आ ये उच्चारण को गहरे ध्यान दो। हा आ र आ ई ई आ ई गुरु गु रु उकार बीच, ये सब अनाहत है। हरि गुरु हे ए आहा आ से आरंभ होता है, बीच में द्रुत गति से जाकर अंतिम में फिर आ होता है। इसको, इसका गहराई तत्व क्या है? अक्षर में स्वर वर्ण स्वयं राजते स्वर, पराया आश्रय लेना नहीं पड़ता है। आ हरि गुरु ही, हे ए गु उ रु उ ह रि ह आ रि ई आहा। तब ये स्वर का विद्या संगीत में प्रयुक्त होता है और संगीत का महत्व भी ऐसा है कि इनमें न कोई न्यास, भूत शुद्धि, आसन शुद्धि, मंत्र का जाप, अर्गल किलक कवच, ना ही जार जोग तत्व, भूत शुद्धि न्यास जप, ना ही पुरस्चरण विधान। इसका पुरस्चरण भी नहीं है, अंतिम नहीं है, आरंभ नहीं है। प्रभु का नाम लीला गुण गाने के लिए मूर्ख प्राणी इसको ला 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 डारे डारे डा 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 नी नी ना ना नी नी ना ना ई ई आ आ ई आ उ ऐसे करते हैं। लेकिन सही में हरि ही गुरु हे आहा, यह सही उच्चारण है। ये सब सरगम भी है, ये संगीत का मूल भी है और ये ब्रह्मवाद का परिचय भी है। इसलिए सबसे आरंभ है हरि, बीच में ओंकार, सृष्टि स्थिति प्रलय का बीच और अंतिम में फिर प्रभु का नाम। हरिओम नमो नारायण बोलो, जय जगन्नाथ बोलो, सीताराम बोलो, राधेश्याम बोलो, जो कुछ बोलो। ये है गहराई तत्व। सबसे मूल है हरि। हरिओम तत्सत, वह सत है, सत्य नहीं सत। सत से तैयारी है सत्य। जय श्री राम, जय राधे श्याम, हरि हरि बोल, निताय गौर निताय गौर निताय गौर। जय जगन्नाथ।